टी एक linear transformation है जो आर क्यूब से आर क्यूब पर डिफाइन है और एलिमेंट को किस तरह से वो सेंड करता है उसका इमेज होता है x one minus x two comma x one minus x two और थर्ड कॉन्स्टिट्यूएंट ज़ीरो। हमें यहाँ पर rank और nullity के बारे में बताना है कि इनकी डायमेंशन क्या होगी, rank स्पेस और नल स्पेस, क्योंकि ये जो है कॉन्स्टिट्यूएंट्स ये किसके लिए है, ये आपके रेंज के लिए है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक दूसरे के क्या है, इक्वल हैं। तो एक ही पोजीशन पर हम इंडिपेंडेंट हैं, इस तरह से हम कह सकते हैं rank ऑफ टी वन है और rank nullity थ्योरम का इस्तेमाल करते हुए होगी, क्योंकि rank प्लस nullity का जो सम है वो किसके इक्वल होगा, थ्री के इक्वल होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है।